और दोस्तों कैसे हो आज मैं आपको एक यूनिक फॉर्मूला बना के दिखाऊंगा पर्फ्यूम का ये कफी अच्छा होने वाला है आज की वीडियो लेकिन उससे पहले यार एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें और शेर तो जरूर करें क्योंकि ऐसे यूनिक फॉर्मूले आपको यूटूप में और कहीं नहीं मिलेंगे जितने भी आपको पर्फ्यूमर पर्फ्यूम बना के दिखाते हैं वो एक कंपाउंड मिलाते हैं और आपका पर्फ्यूम बनके तयार लेकिन इन सारे इंग्रिजेंट से कोई भी पर्फ् और बेस नोट में यूज़ करेंगे हम सीडर गूड निरोली और वैटिगर तो आज हमें सबसे आपको एक यूनीक फ्रेदरेंस इनुवेट करके दिखाएंगे जो बहुत अच्छी और सुन्दर होने वाली है आए दोस्तो हमें इसको शुरू करते हैं यह मैंने एक मेजरमें कप लिया है इसमें सरसे बहले में डालूँगा टॉप नोट के अंदर मेंडरीन नेक्स्ट हम लिंगे सिनामन यह भी मैं 1 ml ही रूँगा अब मैं ले रहूं कार्डमम यह एक स्वीट एंड स्पाइसी नोट्स देगा पर्फ्यूम के अंदर नेक्स्ट ले रहे हैं जैस्मीन यह मैं लूँगा 1 ml मैं तिर ले रहूं लिली ओफ दा वैली यह मैं 0.5 ml अब आते हैं बेस नोट के उपड़ पहला बेस नोट लूँगा मैं सीडर वूड लूँगा मैं 1.5 ml फैटिवर लूँगा मैं 2 ml लास्ट हमरा बचा नीरोली यह भी मैं 2 ml ही रूँगा यह आपका फॉर्मूला बनके तियार है जो यह हमने 10 ml का पर्फ्यूम कंपॉंड बनाया है इससे हम 50 ml का पर्फ्यूम बना सकते हैं इसमें जाएगा 2.5 ml फिक्सोराइड इसमें जाएगा 2.5 ml डिस्टिल्ट वॉटर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इस पीकर में डालेंगे हम 35 ml इथाईल अलकोहल यह हमारा 50 ml पर्फ्यूम बनके रेडी है अब इसको आपको बॉटल में करना है और 15-20 दिन के लिए छोड़ देना है 15-20 दिन के बाद जब पर्फ्यूम यूज करेंगे तो आपको मज़ा आजाएगा कि आपने क्या पर्फ्यूम बनाया है तो दोस्तो मेरी यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद लाइक शेर कमेंट जरूर करें और चैनल को सस्क्राइब करें ऐसे अच्छा अच्छे फॉर्मूले मैं आपको लाके देता रहूंगा इससे आप चाहें तो अपना बिजनस भी कर सकते हैं परसनल यूज भी कर सकते हैं अच्छा तो दोस्तो जाहिंद शुक्रिया